A very good afternoon all to all dear childrens. बच्चों, आज की इस वीडियो में हम चैप्टर नंबर थ्री और फोर के जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर है उनको हम डिस्कस करेंगे। तो हम डिस्कस करेंगे एक सैंपल हमारे पास में एक सैंपल प्रॉब्लम नंबर है, नंबर वन है, उसको हम डिस्कस करेंगे। उसमें सैंपल प्रॉब्लम नंबर में है ये है कि उसमें कुछ मटेरियल्स दे रखे हैं, तो हमें उन मटेरियल्स को दो तरह से क्लासीफाई करना है। एक तो मटेरियल सोल्यूबल इन वाटर, मतलब इन के इन एग्जांपल्स में कुछ ऐसे मटेरियल्स होते हैं जो पानी के अंदर घुल जाते हैं और कुछ ऐसे मटेरियल्स होते हैं वो इनसोल्यूबल रहते हैं, ठीक है, मतलब वो पानी के अंदर नहीं घुलते हैं, ठीक है, वो पानी के अंदर डिजोल्व नहीं होते हैं। तो हमने दो टाइप के मटेरियल को डिस्कस किया है, एक तो सोल्यूबल मटेरियल, ठीक है, और एक इनसोल्यूबल मटेरियल। सोल्यूबल मटेरियल्स कौन से होते हैं? जो मटेरियल्स पानी के अंदर डिजोल्व हो जाते हैं पूरी तरह से, उनको तो हम बोलते हैं सोल्यूबल मटेरियल। और कुछ ऐसे मटेरियल्स होते हैं जो पानी के अंदर डिजोल्व नहीं होते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं? इनसोल्यूबल मटेरियल्स। तो हमारे पास में सिंपल प्रॉब्लम नंबर में ये, ये डिफरेंट टाइप के जो एग्जांपल्स यहाँ पे दे रखे होते हैं, हमें ये बताना है कि इनमें कौन से तो मटेरियल सोल्यूबल है और कौन से इनसोल्यूबल है, इनको हम कैटेगराइज करना है। तो हमारे पास में जैसे मिल्क हो गया, फ्लोर हो गया, वॉशिंग सोडा, कॉपर सल्फेट, चा, चाक पाउडर, कोमल साल्ट, ठीक है, ये सारे के सारे एग्जाम्पल हो गए किसके, सोल्यूबल और इनसोल्यूबल। इनमें कुछ तो मटेरियल होते हैं वो सोल्यूबल होते हैं, कुछ मटेरियल इनसोल्यूबल होते हैं। तो इसका आंसर देखो, we can classify all these material into two groups on the basis of their solubility in water. तो हम उनको वाटर में उनकी सोल्यूबिलिटी के आधार पे हम उनको क्लासीफाई कर सकते हैं कि मटेरियल सोल्यूबल इन वाटर, मतलब कुछ ऐसे मटेरियल्स होते हैं जो पानी के अंदर घुल जाते हैं, तो वो तो इसके इस, इस जो इस बॉक्स के अंदर आ जाएंगे, मतलब इस वाली साइड में आ जाएंगे, उनका एक ग्रुप बन जाएगा। और कुछ ऐसे मटेरियल्स होते हैं जो पानी के अंदर डिजोल्व नहीं होते, तो उनका एक अलग ग्रुप बन जाएगा। तो सबसे पहले देखो, जैसे हमारे पास मिल्क है, ठीक है, तो मिल्क है वाटर के अंदर सोल्यूबल हो जाता है, तो ये इस कैटेगरी में चला जाएगा। उसके बाद में देखिए फ्लोर है, आटा है, ठीक है, तो आटा वो पानी के अंदर डिजोल्व हो जाता है, वो नहीं हो जाता, वो कहाँ चला जाएगा, इस कैटेगरी में, ठीक है। उसके बाद में वॉशिंग सोडा है, धोने वाला जो सोडा होता है, ठीक है, वो किस कैटेगरी में चला जाएगा, मैं सोल्यूबल कैटेगरी में, क्योंकि वो पानी के अंदर घुल जाता है। उसके बाद में कॉपर सल्फेट है, ठीक है, वो भी पानी के अंदर घुल जाता है। उसके बाद में देखो चाक पाउडर नहीं घुलता है, तो चाक पाउडर इनसोल्यूबल कैटेगरी में चला जाएगा। उसके बाद में कॉमन साल्ट है, खाने वाला जो नमक है, तो वो पानी के अंदर डिजोल्व हो जाता है, तो वो सोल्यूबल कैटेगरी में चला जाएगा। उसके बाद में शुगर डिजोल्व हो जाती है। उसके बाद में सैंड है, ठीक है, सैंड डिजोल्व नहीं होती, मिट्टी डिजोल्व नहीं होती है पानी के अंदर, तो वो इनसोल्यूबल कैटेगरी में चली जाएगी। उसके बाद में देखो वैक्स है, मोम भी नहीं डिजोल्व होती है, तो वो इनसोल्यूबल कैटेगरी में चली जाएगी। उसके बाद में देखो एल्कोहल है, शराब है, ठीक है, तो वो किसके अंदर चली जाती है, सोल्यूबल कैटेगरी में, क्योंकि वो पानी के अंदर घुल जाती है। उसके बाद में देखो एलम फिटकरी भी घुल जाती है, ठीक है। उसके बाद में ग्लास नहीं घुलेगा, प्लास्टिक नहीं घुलेगा, केरोसिन नहीं घुलेगा और पोटेशियम परमैंगनेट होती है, ठीक है, वो तो घुल जाती है पानी के अंदर, तो वो इस सोल्यूबल कैटेगरी में चली जाएगी। और कोकोनट ऑयल है, जितने भी ऑयल होते हैं वो पानी के अंदर डिजोल्व नहीं होते हैं, तो कोकोनट ऑयल भी ये एक प्रकार का ऑयल है, वो किस पर, किस कैटेगरी में चला जाएगा, इनसोल्यूबल कैटेगरी में।
तो हमने क्या किया कि जो हमारे पास में जो डिफरेंट टाइप के जो मटेरियल्स होते हैं तो हमने उनको दो तरीके से क्लासीफाई कर दिया कि कुछ तो होते हैं सोल्यूबल और कुछ होते हैं इनसोल्यूबल मटेरियल्स। तो सोल्यूबल मटेरियल तो वो होते हैं जो पानी के अंदर घुल जाते हैं और इनसोल्यूबल वो मटेरियल होते हैं जो पानी के अंदर नहीं घुलते। तो हमने उनको सोल्यूबिलिटी इन वाटर के आधार पे हमने उनको दो तरीके से कैटेगराइज कर दिया। ये हमारे पास में सिंपल प्रॉब्लम नंबर वन का आंसर हो गया। अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते अगला क्वेश्चन हमारे पास में है कि what are the hard materials और what are soft material, give two two examples of each. हमने डिस्कस किया था कि कुछ मटेरियल्स तो हार्ड होते हैं, कुछ कुछ मटेरियल्स होते हैं सॉफ्ट। तो हमें हार्ड मटेरियल्स किसको बोलते हैं, सॉफ्ट मटेरियल्स किसको बोलते हैं, उनके दो दो एग्जाम्पल हमें लिखने हैं। इसका आंसर देखो, those material which can be easily compress. Compress का मतलब क्या होता है, जिनको हम दबा सकते हैं, कट का मतलब काट सकते हैं, बेंट का मतलब मोड़ सकते हैं, स्क्रैच का मतलब उसको रगड़ सकते हैं, are called hard material. Those material which can not, ऐसे मटेरियल जिनको हम नहीं कर सकते, क्या नहीं कर सकते, दबा नहीं सकते, काट नहीं सकते, मोड़ नहीं सकते और स्क्रैच नहीं कर सकते ईजीली। ईजीली वे में हम उनको काट नहीं सकते, ठीक है, दबा भी नहीं सकते और मोड़ भी नहीं सकते और स्क्रैच भी नहीं कर सकते। ऐसे मटेरियल्स को हम क्या बोलते हैं, हार्ड मटेरियल। जैसे फॉर एग्जांपल जैसे लोहा हो गया, स्टील हो गया, स्टोन हो गया, तो ना तो हम इनको दबा सकते हैं ईजीली, ना ही ईजीली हम इनको काट सकते हैं, ना ही ईजीली हम इनको मोड़ सकते हैं और ना ही ईजीली हम इनको स्क्रैच कर सकते हैं। तो ऐसे मटेरियल्स को हम बोलते हैं हार्ड मटेरियल। उसके बाद में देखो सॉफ्ट मटेरियल कौन से होते हैं, those material which can be easily compress. ऐसे मटेरियल जिनको हम ईजीली कंप्रेस कर सकते हैं, काट सकते हैं, मोड़ सकते हैं और स्क्रैच कर सकते हैं, ऐसे मटेरियल्स को हम क्या बोलते हैं, सॉफ्ट मटेरियल। जैसे फॉर एग्जांपल कॉटन हो गया, वूल हो गया, ठीक है, और फीदर्स का मतलब क्या हो गया, पंख। तो ऐसे मटेरियल्स होते हैं वो कंप्रेस भी कर सकते हैं ईजिली, काट भी सकते हैं, मोड़ भी सकते हैं और स्क्रैच भी कर सकते हैं। तो ऐसे मटेरियल्स को हम क्या बोलते हैं, सॉफ्ट मटेरियल। अब क्वेश्चन नंबर थ्री में की तरफ बढ़ते हैं, फाइबर्स क्या होता है। देखो, a very thin thread like strand from which cloth is made is called fibre. ठीक है, एक पतला जिल का पतला सी बिल्कुल धागा टाइप स्ट्रक्चर होता है जिससे कपड़े बनते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, फाइबर। क्या बोलते हैं, फाइबर। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर फोर देखो, what is linen. The cloth made of stem fibre of flax is called linen. हमारे पास में जो डिफरेंट टाइप के फाइबर्स होते हैं जो हमें प्लांट से मिलते हैं, तो कुछ ऐसे प्लांट्स होते हैं जिनके स्टेम में फाइबर्स निकलते हैं, जैसे फेक फ्लेक्स का प्लांट होता है तो उससे कपड़े वगैरह बनाते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, लाइनिन। उसके बाद में देखो, write name of the synthetic fibre. कुछ सिंथेटिक फाइबर्स के, के नाम बताने हैं आपको, उसको नाम लिखने सिंथेटिक फाइबर्स कौन कौन से होते हैं। जैसे दो टाइप के फाइबर्स हमने डिस्कस किया था, एक तो नेचुरल फाइबर्स होता है और एक सिंथेटिक फाइबर्स होता है। नेचुरल फाइबर्स तो वो होता है जो प्लांट और एनिमल से मिलते हैं, वो सिंथेटिक फाइबर्स होते हैं जो प्लांट और एनिमल से नहीं मिलते हैं, जिनको हम नेचुरली रूप से प्राप्त नहीं कर सकते हैं, वो केमिकल की हेल्प से और फैक्ट्रीज़ के अंदर बनाए जाते हैं, तो उनको हम बोलते हैं सिंथेटिक फाइबर्स। तो हमारे पास में जैसे सिंथेटिक फाइबर्स कौन सा हो गया, ये तो नाइलॉन हो गया, पॉलिस्टर हो गया और पॉलीक्राइलिक हो गया, ये एग्जाम्पल हो गए सिंथेटिक फाइबर्स के। तो ये नेचुरली रूप से हमें नहीं मिलते, हम इनको अपनी ज़रूरत के अनुसार फैक्ट्रीज़ के अंदर केमिकल की हेल्प से हम इनको बनाते हैं, तो ये कैसे हो गया सिंथेटिक फाइबर्स।
अब उसके बाद में क्वेश्चन नंबर सिक्स देखो, which are the three devices which are use to make yarn from fibre. ठीक है, रेशों से जो धागा बनाने के लिए कुछ हमें डिवाइसेस की ज़रूरत पड़ती है। ठीक है, थर्ड चैप्टर में मैंने डिस्कस किया था कि हमारे पास में कुछ ऐसे मटेरियल्स होते हैं, फाइबर्स होते हैं, ठीक है, तो उनसे हम धागा बनाते हैं, फिर धागा बनाने के बाद में उनसे हम वीविंग करके और नीटिंग करके कुछ कपड़े वगैरह बनाते हैं। तो हमें कुछ डिवाइसेस की ज़रूरत पड़ती है, तो उन डिवाइसेस को नाम लिखने हैं। तो पहला हमारे पास में होगा हैंड स्पिंडल। हैंड स्पिंडल किसको बोलते हैं? ताकली को। एक स्टक, एक ताकली टाइप की स्ट्रक्चर होती है जिसको हाथ से हम चलाते हैं, तो उससे जो धागे वगैरह उससे जुड़े रहते हैं, उससे एक बड़ा धागा हम कनेक्ट किया जा सकता है, उससे बड़ा धागा बन, बना सकते हैं। जो रेशे होते हैं, ठीक है, उनको हम ए, ए, एक तरह से गुथ के हम उससे धागा बना सकते हैं। तो एक तो हैंड स्पिंडल हो गया, एक स्पिनिंग व्हील हो गया, चरखा आप जानते हो जिसको हम बोलते हैं स्पिनिंग व्हील। तो इस चरखे से हम क्या होते हैं कि बहुत सारे जो कॉटन फाइबर्स होते हैं, किसी भी तरह के फाइबर्स हो गए, तो उनसे फाइबर्स, फाइबर्स को हम कनेक्ट करके एक धागा बनाते हैं, फिर धागे को कनेक्ट करके हम कोई कपड़ा वगैरह बनाते हैं। और ऐसे स्पिनिंग मशीन्स हो गई, ठीक है, स्पिनिंग मशीन्स में हमारे पास में जैसे पावर लूम हो गई, हैंडलूम हो गई। पावर लूम तो वो होती है जो बिजली से चल चलाते हैं ना, जि, जिन मशीन्स को उनको बोलते हैं पावर लूम। हैंडलूम बोलते हैं जो हाथों से चला चला के जो कपड़े वगैरह बनाते हैं, ये धागा वगैरह बनाते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं, हैंडलूम।